कि स्टार्ट करते हैं फिर हम अपना लेक्चर आज का ठीक है आज का जो लेक्चर है वो कि लेक्चर के बाद यह कर देंगे पिर इंशालाद इसको हम देख लेते हैं को इसलंग आज का जो लेक्चर है वो एक्चुरी जो प्रिवियस लेक्चर्स हैं कल वाला जो था उसकी ही एक चेन है एक कॉनेक्टेड है उससे इस सब्सेक्वेंट इवेंट्स होते रहे हैं ठीक है और इसके अंदर कल हमने जहां तक पढ़ा था कि नैशनल असमली ने कुछ वर्क स्टर्ट किया था उसमें जो फिनान्स का मसला था उसको भी सॉल्फ करने की कोशिश अग्राइन कोशिश की जो रिजिजियस которую हो रही थी चर्च की उसको कोशिश की और कोई सोशल जो मसले थे उनको भी टैकल करने की अपनी तरफ से अड्मिस्टेटिव इशूर्ज को भी डील करने की कोशिश की गई इसमें जो पॉलिटिकल इशू था खास तोर पर किसकी कितनी पावर होनी चाहिए उसको इन्होंने थ्रू इंट्रोडीसिंग द सब्सक्राइब करने की कोशिश की उस पॉलिटिकल इशू फिर मने यह भी देखा था कि जो प्रिंस्पल ओफ मॉन्टेस्क्यू था जो एक फिलोस्फर था जिसकी जो थीरी थी सेपरेशन आफ पावर का जो फार्मूला उसने बताया था कि एक्जेक्टिव बिश्री और आपके लेजिसलेशन के अंदर एक डवियन होनी चाहिए तो इन्हों ने भी इस फार्मूले को फालो किया और इन्हों ने भी इन तीनों को अलग-अलग करने की कोशिश की इसमें जो लेजिसलेटिव अथार्टी थी लेजिसलेचर थे तो फस कॉंस्टिशन म वो लेजिसलेटिव लिजिसलेटिव आसंबली की तादाद होगी जो फस्ट लेजिसलेटीव वाजिसलेटिव असंबली बने यानि कह तरिककार जो होता है ना वो यही होता था आप पाकिसान स्टूडिज में देखेंगे computer assembly उती थी जब वो ूपना आइन बना लेती थी तो वो automatically खतम हो जाती थी अच्छा जैसे ही वो खतम होती थी ना constitution assembly तो वो last काम उसका यह होता था कि उसने election करवाने हैं ताके जो नहीं assembly आए वो फिर उस constitution के ओपर ओध लेके काम करना start करते हैं यहां भी इसी तरह ही होगा कि आपके जो constitution assembly है वो dissolve हो जाएगी और वो जो constitution देखे जा रही है उसके accordingly उतनी सीटों के उपर election हो जाएगा ठीक है तो legislative assembly का जो है वो उन्होंने का कि तादाद जो है वो 745 होनी चाहिए ठीक है और वो तादाद उन्होंने कहा कि फर एक चेंबर की हो यानि कि दो houses नहीं होंगे हमारे हां इस तरह हां पाकिस्तान के है ना दो houses है एक सेनेट है एक national assembly वहां पर एक ही house होगा और उसने का कि वो legislative assembly का नाम दिया ठीक है और 745 उसके members वंगे उसके election होंगे और वो दो साल के लिए आएगी ठीक है जी good हो गया और अब सवाल यह था कि वोर्ट का हक किस को होगा कौन आदमी वोर्ट दे सकता है कि सब लोग वोर्ट दे सकते हैं तो ऐसा नहीं था ऐसा नहीं था कि 745 लोगों को अलेक्ट करना है वो सब आम जनता जितनी भी है वो सारे वोट देंगे ऐसा नहीं था सिर्फ वो लोग वोट देंगे जो टैक्सिस दे सकते हैं एक खास किसम का लेबल होता था क्या आपने इने इतना अगर स्पेसिफिक टैक्स दिया है और उसक पास उसकी जो रिसीद है उसकी जो प्रूव है वो आपके पास है या इतनी जो है वो प्रॉपर्टी आपके पास है तब आप जाके जह है वोट दे सकते हैं इसी तरह जो लेजिसलेटिव मिमबर्स थे उनके लिए भी कुछ रिस्टिक्शन्स थी हर कोई नहीं खड़ा हो स सकते हैं या वोटर के उपर भी रिस्टिक्शन है और लेजिसलेटर बनने के उपर भी रिस्टिक्शन है अब जो एग्जेक्टिव का मामला था तो इनोंने तो एग्जेक्टिव एथौर्टि जो है वो कहा कि किंग के पास होनी चाहिए अभी किंग को जो है उन्हों नहीं किया था याई निके अभी किंग जो है वह अपनी ऑपने बात की थी गुझाए आगे आएंगे कि आप जो है ना इग्जेक्टिव और्डर्स वार करनी है नहीं करनी कोई वीज़रा वर्क करना हो लेश्टिटर्स का उसके अंदर आपकी कितनी इंटर्फरेंस होगी तो उन्होंने काफी पावर्स किंग को भी दे दी कॉंस्टिशन को भी रखा लेजिसलेटिव असंबली को भी एलेक्ट करके लेकर आए लेकिन इस्टिल जो है वह एक्जेक्टिव पावर किंग को दे दी ठीक है और जुडिश्टिश्री मैंने बताया था कि जुडिश्री के जुडिजिज्जिज्ज हैं आपके बॉईज वह जो भी एलेक्ट होते थे तू-टू-फॉर एयर्ज तक के लिए एलेक्ट होते थे और अब इसके अनदर जो बेसिक चेंजिंग की गई थी वह यह थी कि पहले जो जुडिज होता था कोट का रॉयल कोर्स हैं आपकी मिल्टरी कोर्स हैं उनके जितने भी जजिजिज होते थ और इस तरह वो उनकी जो फैमली है वो आहस्ता आहस्ता रूल करती रहती थी तो उन्होंने ये सिस्टम खत्म कर दिया कि जो भी इन्हेलिटेंस होगी उसकी पॉजिशन की वज़ाए से को कोई घर मिलेगा ठीक है कोई गाड़ी मिलेगी या कुछ भी मिलेगा तो वो उसकी तो आप की नहीं होगी अब ठीक है यह चीजें बिसिकली उसके अंदर थी इस तरह पावर के इस तरह करने की कोशिश लेकिन जाहर है हुमन ने कॉंस्टिशन बनाया है और कॉंस्टिशन जिस तरह बना है एक मॉब के फार्म में लोग इकटे हो गए थे और उन्होंने का कि जो है कॉंस्टिशन बनाएंगी तो उसके अंदर प्राब्लम्स दो आएंगा और कि कोई बहुत लॉंग डिबेट नहीं चली सके कॉंस्टिटुशन के ऊपर फ्रेमवर्क किस का किस तरह करना है किस तरह काम करना है इसके उपर को बहुत जद्रांबी डिबेट नहीं तहीं Constitution को इंदर देखने को हमें मिलेंगे ठीक है तो हम 1971 के Constitution के कुछ एक दो पॉइंट्स देखते हैं कि क्या बेसिक कुछ मसले थे उसके अंदर जिसकी वज़ा से वो फर्दर आगे कुछ कीवेंट्स होंगे उसको हम देखेंगे एक जो सबसे बड़ा मसला था वो ये था कि जो लेजिसलेटर्स है जो लेजिसलेटर असंब्ली के मिंबर्स हैं 745 वो लोग और जो एक्जेक्टिव है यानि के किंग है और उसके साथ जो भी उसके कोई मिनिस्टर्स हैं उनकी पावर्स बहुत ज़्यादा स्टिकली सेपरेट थी, यानि कि उन्हों ने इस झाल किया जो पावर शेरिंग जो है, वो बहुत ज़्यादा स्टिक्ट हो गई थी, जिससे वरकिंग बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो गई अब यह देखें कि पाकिसान के अंदर हम देखें या दुनिया के अंदर कहीं भी देखें पाकिसान की चले एक्जेंपल ले लेते हैं कि इसके अंदर जो आपका प्राइम निस्टर होता है वो कौन होता है बिसिकली प्राइम निस्टर कौन है है यह भी बेसिकली एक प्रामिनीस्टर कौन हुता है एक मने होता है ठीक है MN होता है कि मने का मतलब लिजिस्लेटिफ असंबली का मिंबर लेजिसलेटर होता है वो फुद अटसल्फ अच्छा जब वो प्रभं निस्टर बनता है और वो अपनी कैबनेटा बनाता है तो उसको हम कहते हैं कि वह चीफ एड़जेक्टिव बन गय है यानि के वह चीफ एड़जेक्टिव तो है ठीक है और अपरे साथ जोसकी कैबनेट है वो एक्जेक्टिव है और पूरी कैबनेट को हम एक्जेक्टिव देखते हैं और वह रिस्पॉंसिबल होती है लेजिसलेटर के सामने यानि कि उसी legislative assembly से ही कुछ persons उठकर executive को बनाते हैं head of the executive को deal करते हैं ठीक है एक्जेक्टिव यह जितने भी आपकी इसको जाहर है हाद department के उपर मिनिस्टर बैठा होता है मिनिस्टर क्या होता है वो cabinet का एक member होता है और cabinet का member कौन होता है जो आपका मने हो या सेनेट से हो ठीक है तो legislative assembly जो है उसके अंदर से हमारे यहां cabinet मेक्स आफ़ पावर नजर आती है एक एक दुसरी के ओपर counterbalance नजर आता है counter check नजर आ रहा है ठीक है अब यह चीज़ वहां पर जरा missing थी और एक strictly separation की गई पावर की executive totally involved थी टिंक के साथ और legislation जितनी भी involved थी वो सारी legislative assembly के साथ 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 उन्होंने एक और जो काम किया वो यह किया कि जो विटो की पावर थी वो executive को दे दी और किंग को पसंद नहीं आता था भी हम आगे देखेंगे भी तो उससे क्या होगा यह problem स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगी कि भाई कि जो devian है आपकी वो वर्क अब करती है जब एक दूसरे के ओपर counter check हो जब वीटो के ओपर कोई counter check नहीं होगा तो क्या होगा फिर आपके एक आत्मी या एक ब्राह जो है वो बहुत ज़्यदा पावर को utilize करेंगी और यहां पर भी यही हुआ ठीक यानि कि किंग जो है उसको वीटो पावर दी गई एक्सिक्टी पावर दी गई और उसके ओपर कोई खास किसम का चेक नहीं रखा गया through legislature या legislative assembly को इतनी पावर होती जिससे यह problem स्टार्ट हुआ तो यह constitution के अंदर यह भी एक problem था फिर इनों ने अभी तो यह लोग कोई बहुत ज़्यदा stable नहीं हुए थे यह लोग कोई बहुत ज़्यदा stable नहीं हुए थे फ्रांस जो है वो बहुत ज़्यदा stability की तरफ नहीं गया था political खास तोर पे तो जो early time होता है उसके अंदर अगर आप थोड़ा सा centralization की तरफ मूव करते हैं और उसके बाद आप भी centralization की तरू की तरफ मूव करते हैं तो कोई बहतर results देखने को मिलते हैं दुनिया के अंदर ऐसा होता है कि जब भी कोई मुल्क रिपब्लिक बनने की कोशिश कर रहा होता है या अपना कोई अजादी हासिल करता है तो वह early time में क्या करता है unity अपने आपको unite करने की कोशिश क authority इन्होंने क्या किया इन्होंने यह जो divided फ्रांस था इसको एक unit बनाने के लिए इन्होंने बलके centralization की बजाए decentralization स्टार्ट कर दी है निकि लोकल गॉर्मेंट्स स्टार्ट कर दी जिससे क्या हुआ कि जो early empowerment होनी थी या होनी चाहिए थी या कोई reform over the France implement होनी चाहिए थी वोको बहुत ज़्यदा implement नहीं हो सकी तो यह पहले constitution का एक बहुत बड़ा यह समझ लें आप मसला था जिसकी वज़ा से इन्होंने यह future में उनको जरा problem भी देखने को मिलेंगे ठीक जाहर है national assembly अपना काम करके dissolve हो गई और अब election हुए election हुए तो 745 जो मिम्बर्स है ठीक है 745 जो मिम्बर्स है लाइस लेट हो गए अब नैश्टल constitutional assembly जो वो गई खत्म जिसने आइन देकर बाकी च्छोटे मोटे फ्यूडलिजम को इस तरह खत्म कर दिया declaration of the rights of men दे दिये ठीक है जी finance के ओपर दे दिये civil कोड दे दिये फार्दा कलर्जी ठीक है इस तरह के और finance को डील करने के लिए जो वर्क किया उन्होंने असाइनेंट्स को जड़ा इशू किया पेपिर करने से जिसको उन्हों कहते थे वो करना स्टार्ट कर दिये च्छोटे मोटे काम करके उसाइल पे हो गई अब जो है वो basically legislative assembly वर्क करेगी जनिके 1791 के अंदर अपना constitution देकर national assembly आपकी खतम हो जाती है constitutional assembly आपकी खतम हो जाती है अब आपके election हुए election के अंदर 745 members elect हुए उन 45 members ने 745 members ने आपकी legislative assembly बनाए ठीक है अब मज़े की बात ही है गोर करने वाली बात ही है और यह इन्होंने बहुत बुरा भी किया लेकिन चलें इन्होंने यही किया इसका यह खाम्याज़ा भी भुखतेंगे आगे इन्होंने क्या किया वो जो 745 legislative assembly के members थे इन्होंने एक restriction लगा दी किए वो 745 members में से एक बंदा भी वो नहीं होगा जो प्रिवियसली प्रिवियसली constitution assembly का member था वा क्या बात है यानि कि अगर constitution assembly का जो member थे मिसाल के दोर में पाकिसान के अगर हम देखते हैं लेकताली खान है ठीक है अगर बिलफर्ड वो ना मरते और constitution बन जाता और उसके बाद election होते और लेकताली खान जो है वो legislative assembly के members ना बन सकते इन्होंने वो किया है एक member भी नहीं होगा जो national constitution assembly का रह चुका है वो legislative assembly के अंदर नहीं आ सकता वो election नहीं लट सकता क्या बात जबर्ड़ ठीक है शुगर लग गया कि यह बात क्लेर हो गई आप आडियो क्या हुआ आडियो को भाई distortion इन आडियो यह उसी constant assembly जो जाते जाते restriction लगाके गई है वो यह भी वाली भी लगाके गई है कि जो election होंगे उसके अंदर जो legislative members है legislative assembly के जो members है वो एक भी हम हम में से नहीं होगा जो हम constitution बना रहे हैं जो नहीं assembly आने वाली है है ना फिर यह और चाहिए दर्या दिदी अपने पावर छोड़ दी जैसे जर्दारी साब ने जो है प्रेजडेंट होके प्रेजडेंट की पावर खतम कर देंए अपने होते हुए क्या वाल इसका बेसिक जो डिफरेंस होता है यह होता है किसी भी मुल्क के अंदर जब वो अजाद होता है उसके पास जब constitution नहीं होता यह उसने बनाना होता है तो वो एक constitution assembly के थुरू constitution बनाता है जब constitution assembly constitution दे दे मुल्क को तो वो automatically dissolve हो जाती है और इसकी जगा एक नहीं assembly लेती है वो अगर उन्होंने process रखा हुआ है कि election करके लेंगे तो वो हो सकता है वरना दूसरा तरीके कार जो होता है वो यह होता है कि आपकी जो constitution assembly है यह automatically transfer हो जाती है national assembly की वो election करवाती है और फिर नहीं national assembly बनती है यह दोनों तरीके जो है ना वो दुनिया में देखने को मिलते है यूली यह जो है जो second वाला मैंने बता है वो होता था लेकिन फ्रांस के अंदर यह हुआ था कि constant assembly डिजॉल्व हो गई election हुए next legislative assembly बनी और इसके अंदर एक भी वह नहीं था जो constant assembly के अंदर था constant assembly आइन साज assembly आइन बनाएगी यह इसका और कोई काम नहीं होता वैसे जब तक आइन नहीं बनता जब तक आइन नहीं बनता तो constant assembly आपकी legislative assembly भी कहलाती है इसको आपके बाबा जी ने clear किया था काईद याजम ने जब constant assembly के अंदर उनने speech किया 11 अगस्त की 1947 की उसके अंदर यह बात उनों constitution बना रही है लेकिन जो छोटे मोटे काम होंगे legislature के वह क्या करती रहेगी तो यह legislative assembly भी एक्ट कर रही होती है ठीक है अच्छा अब है जी आगई आप legislative assembly वह क्या बात है अब यह बैठेंगे अब होगा धमादम मस्त कालंबर अब होगी गेम सारी जिसको आपने समझना है अब असल फ्रेंच revolution जो आपने देखनी है ना असल ड्रामा जो होना है फ्रेंच revolution वह अब स्टार्ट होने है अब आ गई है जी आपकी प्यारी प्यारी legislative assembly नए ने चेहरे प्यारे प्यारे चेहरे को ब्सूरत लोग आए है जी legislative assembly के अंदर नए ले जी पात्तेई legislative assembly ने का ले जी ऐसी की तैसियव इस मुल्क की भी और जो भी यहां पर होता रहा है उसकी भी ले जी इसने सबसे पहला law pass किया एक क्या था जी वो law यह था कि यह जो अभी तक civil constitution of the clergy or civil code for the clergy man जिसके उपर उन्होंने ओथ लेने थे clergy people ने वो लाजमी है अगर कोई नहीं लेता यह अब law बना दिया उन्होंने कि अगर कोई नहीं लेता तो हजूर उसको जितनी भी property उसके हाथ में है वो ले ली जाएगी और उसको खाया जाएगा पुत्तर तू मेरा पुत्तर चुटी कर चल घर जा खत्तम तेरा कोई काम नहीं है अब हम उसको यहां पर elect कर लेंगे और ओथ ले लेंगे उस clergyman से जो यहां पर इस civil constitution को मानता है civil constitution for the clergy एक specific constitution था यह main constitution से अलग है यह खास तोर पर clergy people से ओथ लेने के लिए बना था ठीक है जी civil constitution of the clergy कहते थे अगर जिसने नहीं उसके ओपर ओथ लिया वो मेरा बेटा ठुटी करें बड़ा रिस्टिक्ट था यह उस उस दोर में जब holy roman empire कायम है उस वक्त यह बातें करना यह आज तो हमें बड़ा मज़े का लग रहा है उस वक्त यह काम करना बहुत मुश् यह जो बात हम करते हैं न आम लोगों को इनिवर्सल सफ्रेज जो है वो होनी चाहिए सब वोट देंगे यह स्टिल बड़ा modern concept है वोटिंग राइट्स के उपर यह देख लें कि आप सित अमेरिका के अंदर स्लेव्स जो हैं उनको वोटिंग राइट्स नहीं थे इवन आफ्टर दव वॉर्स हम तो यह कह रहें ना कि उन्होंने अभी तो यह फॉर्स्ट स्टेप लिया है टू वर्ड्स के अट लीस्ट वोट कर सकें अभी तो यह क्वेस्टन सॉल्व करने की जूरत है कि वोट होन होना चाहिए नहीं होना चाहिए उस फेस में हम कड़ें हैं यह जो आज की डिमॉक्रेसी है जिसके अंदर तमाम जो एह चीजों को उन्होंने खत्म कर दिया कि हर बंदा वोट दे सकता है यह तो बड़ी मॉडरन कॉंसेप्ट है ठीक है तो वो जो उस वक्त की सिच्वेशन उस वक्त तो आम आदमी का वोट ही नहीं था तो अभी तो सिर्फ वो लोग वोट देने के लिए आएंगे जो टैक्स दे सकते हैं इसके पीछे जो रिजन्स देते थे वो यह देते थे अभी तो डिमॉक्रेसी के अंदर जो भी रिजन्स हम देते हैं वोट की वो एक अलग ह उसको यह देते थे कि जो आदमी आकिल हो समझदार हो उसको वोट का हक है ठीक है ताकि वह वाइसली चूज कर सके अपने आम जो जो भी उसके रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको उसको कोई हक नहीं है वोट का जो के इलिटरेट हो और जिसको चीजों का पता ना हो यह उस वक् सेवंटीन ऐटीनाइन के अंदर बैठे थे ते स्टिल तिंग कि अब भी वोट करें जो लोग यह चाहिस अदर नहीं थी और दा वर्ल्ड यही थी कि वह लोग वोट करेंगे जो एक खास किसम का टैक्स जो है वो देते होंगे और उनके खास किसम प्रापर्टी भी होगी इ नहीं के लिट्रेट पीपल लेकिन कौमन आदमी में सिफ होगा अब वो प्रिवेज क्लास के अंदर से नहीं होगा कि वो बैठे रहेंगे और खुदी अपनी पावर बढ़ाते रहें एक स्टेप मूव तो हुए कि एलेक्शन करवाए और लिट्रेट पीपल एटीन प्लस वाले वो वोट दे सकते हैं नेक्स्ट टैप यह होगा दुनिया के अंदर यही होता है कि इसको पर क्रिटिस्टिसम आएगा और नहीं पिर आइस्ता इस्ता जो है नेक्स्ट की तरफ मूव औरने का कि इनुवर्सल सफरेज होने चाहिए उन लोगों क्या कसूर है जो सब्सक्राइब होता रहा है अच्छा अब लेजिस्टिटिव असंबली जो है उसने दूसरा लॉपास किया और उसने कहा कि मेरे पुत्रों मेरे प्यारे लोगों सारे नोबल्स और सारे क्लरजी मैं या कोई भी प्रिविलिज्ज क्लास का बंदा जो आफ्टर दा रेवलुशन इस मुल्क को छोड़ कर चला गया और फॉरन हेल्प के लिए डिफरेंट कंट्रीज के अंदर गया उसको वार्निंग है उसको वार्निंग ये है कि अगर वो एक स्पेसिफिक डेट तक वापसी नहीं आता तो हजूर हम उसको जब भी वापसी आएगा पहल तो उसके सारी जमीन सब कुछ ले लेंगे फिर जब भी वापसी आएगा तो उसको मौत उसका पत्ता काड़ देंगे मौत की सजा है उसके लिए लौप बना दिया उन्होंने कि है जो भी बंदे यहां से गए हैं उनको कहत इमिग्रस एमिग्रस एमिग्रस जो हैं वो वो लोग होंगे जो फ्रांस को रेवलूशन की वज़ा से छोड़ गए खास तौर पर प्रिविजिज क्लास और फॉरन हेल्प के लिए बुलाने लगे आस्ट्रिया को रुश्या को रुश्या को स्पेन को इट्ली के अंदर डिफरेंट किंग्डम से उनको या ब्रिटिश के अंदर फ्रांस के अंदर जो रेवलूशन आई है वो खतम हो सके और दुबारा स्टेटस को बरकरार हो सके और इनकी पावर दुबारा मिल जाएं। ड़ाते कैसे थे वह बाकी कंट्रिज्स को यहां पर आईए और आपके लोग भी डिमांड करें गे आपकी पावर भी खतरे में है तो हमारा साथ दो हम मिलके इनको पेंटी लगाते हैं जो फ्रांस के अंदर ये रेवलूशन लेकर आए वार अफकोर्स उन्हों तो रेडी होना था तो उसके अगेंस्ट ये इन्होंने इतनी सक्त सजा रखी थी क्योंकि उनको पता था कि वार होनी है वार इस अनवाइडेवल इनेविटेबल वार को वाइड नहीं कर सकते ये लोग क्यों क्योंकि जो रेवलूशन यहां आई है पकी सारे कंट्रीज को उसने आटोमेंटिकली चैलेंज करती है आज नहीं तो कल वहां की अवाम भी बोलेग तो इसका एक सुलूशन क्या है कि या तो यह चलने दिया जाए दूसर तरीके कार क्या होगा कि जो स्टेट्रिस को वाले कंट्रीज हैं आपके आउस्ट्री आपके प्रोशे जितने भी यॉर्प में फ्रांस के लावे वो सारे अटैक कर दें फ्रांस के उपर और फ्रांस क ले जी जैसे यह दो लाव पास की हैं आपका किंग बिचारा सोया हुआ था उसको उठाया उसको उसको एक्जेक्टिव मेंबर्स ने उठाया जाके सोया हुआ था उसको का मामा यह दो लाव पास हो गए हैं तेरे आदे बंदे तो मुल्क में आनी सकते मुल्क में आए तो को भाई मार देंगे ठीक है तो अब क्या कर रहे हैं वो नीद में था उठा उसने पानी पिया उसने का यार वीटो कर दो वो एक्जेक्टिव थी और लेजिस्ट्टीव असंबली वाले वो एकस्पेक्ट नहीं कर रहे थे यह वीटो पावर किंग से उनका यह तो ढरा होगा और यह इतनी बड़ी चवली नहीं मारेगा लेकिन किंग साव नीद में थे उसने बहुत बड़ी चवली मार दी उसने जी विटो कर दो जी यह सारे लाजस को ऐसी तैसी ख़राएं के सम्मदी वाले नहीं सुनी नहीं मों में भाइजी यह कहना था और उन्होंने आ गए वो लेजिसलेटिव इसम्बली वाले गहराओ कर लिया जी पैलेस का उन्होंने का वे तू कोई टीकस होया था या कोई और मसल़ा है तरे साथ मसला क्या है अभी जो है वो हम मारें या क्या करें दिमाग फिर गया है आंके खोल अपनी हम लेजिसलेटिव असम्बली हैं अलेक्ट होके रहे हैं और आप कह रहे हैं कि जो है भीटो कर देंगे ले जी वो डर गए वो सर जी सारी फैमली जब उनको पता लगा कि लेजिसलेटिव असम्बली वाले लेजिसलेटर जो हैं वो उसके पैलस के पास आने लगे हैं वो डर के छुप गए और फिर बाद में उनको निकाला और उनको इंप्रिजन्ट कर दिया उनको जेल में डाल दिया जी किंग को भी और कुईन को भी अब आप लोग मुझे एक बात बखा दें बस मुझे पता लग जाएगा बगैर नोटस देखे बतानी यह बात किंग की बीवी कौन थी कुईन यह मुझे कोई बता दे तो गेम बहुत मज़े की डाटर अफ मेरिया गुड क्या नाम था इसका आस्ट्रिया कुईन डाटर ठीक है गुड गुड बच्चे जाग रहे हैं इसका मतलब यह क्या बात बस आपके हिस्ट्री हो गई है यह समझें आपको समझा गई यह चीज़ हूँ लेजी कुईन ने जब जेल में बैठे थे किंग को का देखो मेरी अमा जी जो हैं वो रूल करती रही है उदर आस्ट्रिया इसके बड़े लिंक है उदर क्यों ना मैं जरा कोई चुप चुपा के एक खत बेजूं आस्ट्रिया को तो वो लाजमी आएंगे मुझे मुझे बड़ी औरत है मुझे तन युझा नहीं जरा तो अरकि काव का कुई लगा रे तो मुझे हैं मामे बैठी जिसे कहते हैं मामे तो मा में वेटे हें हमारे मा कोई मस्ता नहीं अपने मामों को जहां प्रेलि में यह मज़ाख नहीं करना मैं वैसे एसल में उसने अपने जब ईपनी मा की मामा जी है रठे में उनको फइल लिकने कोई तो को ये उनको लेटर्स लग दी एंध बाजी कोई जो है वो उसने लेटरर लग दिए वहां पर प्यार ओगए वो लो जो हमारी कुडी जो है वो मुशकिल में और हमारा जो ब्रादरनिलेला वह मुश्किल में अभी हम आते हैं ठीक है उन्होंने भी त्यारी पकड़ लिए और ह उन्होंने आस्ट्रिया ने प्रोश्या को भी मिला लिया कि यार यह जो मसला है ना जिसके लिए बौर करने जा रहा हूं आस्ट्रिया ने का कि ये मसला आज मेरे पास आएगा कल को तेरे पास भी आएगा ये रेवलुशन रुकने वाली नहीं है तिल के हम इसको जहां से स्टार्ट हुई है वहीं दफन कर दें खत्म कर दें दे अब क्या हुआ कि प्रोश्या और आस्ट्रिया ने डेकलिरेशन दे दी उसको कहते थे डेकलिरेशन वर्निंग जुसको कहेंगे फ्रांस को डेकलिरेशन दी कि डेकलिरेशन ओफ परलेट्स इस डेकलरेशन के मुताबिक उसने फ्रांस को पहले का प्रपेर फॉर्ड वार या किंग को वापसी रिंस्टेट कर दो second point is to call the British and all the European powers to join hands against the France revolution because it is a threat to our monarch. ले जी एप्रेल 1792 के अंदर आस्ट्रिया ने फ्रांस के अगेंस्ट वार डेकलेर कर दी वाजी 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 अब फ्रांस जो है वो आपका boy वो तो अकेला था और एक और बहुत बड़ा मसला फ्रांस के अंदर द्यूरिंग जब उन्होंने वाज डेकलेर की है वो यह था कि फ्रांस जो है कि उसके अंदर दो ग्रुप बन गए थे कि 1792 एप्रेल 1792 कि 1792 कि 1792 कि 1792 कि 1792 एप्रेल कि दो ग्रुप बन गए थे पॉलिटिकल इन दा लजिस्लेटिव असंब्ली एक को करते थे जैकोबियंस एक जैकोबियंस एक ते जेरॉंडेंस जेरॉंडेट्स जो कोबियंस जो थे यह ग्रुप जरा रैडिकल था और जिरॉनडिट्स जो थे वो जरह मौडरेट थी चीजों को देखके चलते थे तो जब वार हुई थी यह वार डेकलेर हुई है उस वक्त जो है वो रूल कर रहे थे जो हैं वो अभी मेन मिनिस्ट्री के इंदर जिसको हम कहें खास दोर पर या जो वार वाली सिच्विशन के इंदर जर्नल्स थे या स्पोर्ट करने वाले थे वो मुस्ट्ली जॉर्ण्ट्स थे चीक है कि अब जी वार स्टार्ट हो गई अब ऑस्ट्रिया हंगरी कंपायर प्रोश्या उन्होंने सर्जी अटैक कर दिया आपके फ्रांस पर और फ्रांस जो है वो वार आइस्दा आइस्दा थार रहा जैसे ही जकोबियन्स नहीं यह देखा उन्होंने इन के ओपर बलेम करना स्टार्ट कर दिया जरॉन्डिट्स के ओपर कि आप लोगों की वज़ा से हम वार हार रहे हैं तो आप पब्लिक ने भी स्पोर्ट किया जकोबियन्स को तो जकोबियन्स ने उनको डिफरेंट मनिस्ट्रीज के अंदर और डिफरेंट जो भी पावर के कोड़ोर से वहां पर एकसेस हासल की और जकोबियन्स जो हैं वो उपर आ गए उन्हें का हम आपको बुदाते हैं कि किस तरह वार लड़ीं है कि उसने का उनका एक बंदा था जकोबियन्स का डेंट उन्सको कहते त्याज़ा यह बंदा बड़ा रेडिकल त्यूजिंस उसने का यार यह वार न इस तरह नहीं हम लड़ेंगे इसको मुने दो तरीके से लड़ना है एक हमने एंपने से लड़ना है जो हमारा सामने Колे खड़ लेजी Constitution का उसने का निया Constitution लाएंगे हैं वह यह खतम करो यह बड़ा साधा Constitution है इसके अंदर रेडिकल और वो चीज़ें नहीं हैं जो जुरूरी है इस वक्त कि स्टॉप दा एनिमी कि टैरिफाय दा रॉयलिस्ट कि अडॉसिटी मोर अडॉसिटी इन आलवेज ग्रेटर अडॉसिटी उसने का कि जितने भी रॉयल फैंबली के मिंबर्स हैं फ्रांस के अंदर सब को मार दो खत्म कर दो और हर एक उस परसन को मार दो जो फ्रांस की रेवलूशन के बारे में और उसके इंपेक्ट के उपर जरा बराबर भी शक करता हो तो उसका सर कलम कर दो खत्म कर दो इट विल टेरिफाई द वर्ल्ड विपल अन्द आनिमी साथ में उसने नया कॉंस्टिउशन की जब बात की नया कॉंस्टिउशन उसने छोटा सा एक बना लिया ऐसे ही वो खत्म कर दिया पिशला और उसने का के नैशनल किन्वेंशन जो है वो होगी अब अब वो लेजिसलेटिव असमबली नहीं होगी अब नैशनल किन्वेंशन होगी और इसके अंदर किंग की पावर को एग्जेक्टिव थोड़ी बहुत जो पावर थी पहले कंस्टेशन के मताबिक उस सारी खत्म कर दी तो रॉयल फैमली को तो उसने वैसे ही तक दी है ना अंदर उसने का जाओ भई इन सब को मार दो और जो भी इस इनके साथ देता है यह कभी रहा भी हो इनके साथ उसको भी मार दो इस चक्कर में उसने किंग को पकड़ा यह जो पिक्चर आपके सामने है यह किंग साब को लंबा पाली है जी उन्होंने ठीक है और वो जो मशीन है यह इसको इसके अंदर ना यह स्लाटर करते थे गर्दन काड़ दे थे गुल्टाइन एक्जेकुशन ओफ ता किंग 1793 के अंदर उन्होंने किंग को मार दिया सर जी यह करना था दुनिया पागल हो गई अभी तो जेल में था ना जेल में तो चायद निकल आता उए उन्होंने बंदा ही मार दिया अपना किंगी मार दिया बंदों के सामने कटा करके फिर प्रिटिश को समझ आई यार यह मामला वाकि बहुत जादा सीरियस है प्रिटिश ने फिर जॉइन किया वार को पहले आस्ट्रीय पर्शिया जो है वह मूव कर रहे थे फ्रांस के अंदर फ्रांस जो है वह अपने बाडर पर तोड़ी बहुत जंग लड़ रहा था तो नेशनल कंवेंशन जैसे ही बनती है से VII.92 के अंदर जो के एक न्या कॉंस्ट्चुशन भी देती है लेज़िसलेटीयसंबली को खतम कर देती है और जकोबियस जो हैं वो रूल कर रहे होते हैं नेशनल कंवेंशन के उपर एक नए कंस्ट्टेशन के अंदर जिसके अंदर वो मुनारकी को तो बिलकुल ख़तम कर दो बंदा ही मारती है मुनारकी क्या रहे गार और रिपबलिक को प्रॉक्लेम करते हैं कि अब यह असल लखा दिया यानि कुईन भी मार दी उन्होंने भई अगली तस्वीर कुईन की होगी यह कुईन आ रही है कुईन को जो है ना उन्होंने एक्जेक्यूट कर दिया यह एक्चुली डुमेस्टिक पॉलिसी तो यह चल रही थी इसकी नजर इसकी तरफ हम एक और दफ़ा दुबारा आएंगे अभी हम जरा एक बाहर कर चक्कर लगा क्याते हैं तो दुनिया में यॉरॉप के अंदर बाकी जगा पर जो हैना वो वार किस तरह यह इंक्लिउड हो क्या होता रहा मेंवाइल हम अब वर्ल इनकी फॉर्ण पॉलिस्टि को देख लेते हैं नैशनल कर्वेंशन की लेजी इस वक्त वार जो है वो आस्ट्रिया अंग्री प्लस प्रोश्या एंड अफ्टर दा एक्जेकूशन ऑफ दा किंग आपका ब्रिटिश भी आ गया उसको पकड़ लिया उन्हें का कि भाई यह मजाख चल रहा है यह क्या हो रहा है एक मिनिट में जिस बात बदल दिया हालात बदल दिया वहीं बंदा ही मार दिया तुम लोगों ने एक मिनिट में हम तो सोचे थे कोई शायद ले दे के काम चल जाएगा ले जी आपके फ्रांस जो है वो नेशन इन आर्म्स का नारा लगा के वो आ गया और उसने का अब हम जो है सबकी ऐसी की तैसी फेरेंगे और यही वो मुव्मेंट है जब फ्रांस ट्रूली अपनी रेवलुशन को बचाने के लिए फॉरन पॉलिसी जो हैं वो अपनाता है उसने ब्रिटिश को पकड़ा जो के इस वार को सब्सिडाइज कर रही थी यहां पर एक और चीज मैं आपको एक सिंपल सी चीज मैं आपको बताता चलो यह आगे हम आज देखेंगे भी वो यह है कि जैसे ही फ्रांस के अगेंस्ट वार डेकलेर करते हैं यह आस्ट्रिया और प्रोश्या और फिर जब ब्रिटिश इसको जॉइन करता है इसको कहते हैं कि कोईलेशन अगेंस्ट दा फ्रांस यह तक्रीबन तक्रीबन जो है वो मोर देन फाइफ टाइम्स कोईलेशन जमा होग एक तरफ फ्रांस होगा बाकि सारी कंट्रीज होंगे वो बार बार जंग कर रहे होंगे ये चलती रहेगी जंग 18 सेंच्री के एंड तक ठीक है जी इस सारी 1792 से स्टार्ट होगी डिफरेंट टाइम पर डिफरेंट कॉयलेशन बनती जाएंगी और वो वार करती रहेंगी एक चीज़ बस इसमें कॉमन होगी बलके दो चीज़ एक तो ये कि फ्रांस के अलाइज कोई नहीं होंगे अकेला लड़ रहा होगा और बाकी सारा यॉरप उसके खिलाफ होगा दूसरी चीज़ तमाम यॉरप की वार को जो पैसे फिर आगे कि आप जो हैं फ्रांस के खिलाफ जंग लड़ें और आई विल सबसिडाइज दा वार पैंशन आलो लड़ो इन्होंने यार जिंग को मार दिया है यार यह कुछ तमीज हैं काम करने वाला यह अब नैशनल कन्वेंशन ने क्या किया हुआ था कि घर के अंदर होम पॉलिसी के अंदर उनकी डॉमेस्टिक पॉलिसी डूरिंग दा वार उन्होंने एक पॉलिसी इनिशेट की जोकोबियन्स ने ठीक है नेशनल कर्वेंशनर के फर वही रूल कर रहे थे उन्होंने एक पॉलिसी दी रेन ओफ टेरर इस पॉलिसी के मताबिकी पॉलिसी चली है तक्रीबन एक साल 1793 से लेकर 1794 तक इस पॉलिसी के अंडर रेन ओफ टेरर इन्होंने सेकड़ों को मारा है अपने इमन्दों को नेशनल कन्वेंशन वालों जो कोबियन्स ने कि जो कोई भी जरा भी अभी खड़े हैं जैसे बात कर रहे हैं यार यह वार जो है वो अभी उसने बात नहीं की कि वार होनी यह शक कर रहे हैं वार पे स्पाइस का जाल बिचा दिया था मुल्क में कोई भी यह बंदा करें वहीं उसको मार दो इसको करते है रेन ऑफ टेरर ब्लेडियस्ट मुव्टमेंट यह सोरी पिक्चर आफ फ्रांस रेवलुशन डैट इस कॉल्ड रेन ऑफ टेरर इन्होंने अपने बंदे इतने मारें कोई भी होता था इसको लीड कर रहे थे रॉब्स परी कैरनोट यह दो बंदे थे यह बाद इसको लीड कर रहे थे रेन ऑफ टायर को जिकोबियंस के अंडर इसांथ सात्व नैशनल कंवेंशन ने रखने लिए डेन्ठोन अभी है वह तो मेंडर की वह तो इनको कह रहा है यह काम करो में नेयुक्र दिदोन inherently के इनके इसके पास है अब उन्होंने कुछ नेशनल कंवेंशन ने रेन आफ टेरर के इलावा कुछ लाव भी पास किये उसको करते थे लाउज ओफ सस्पेक्ट्स लाउज ओफ सस्पेक्ट्स इस लाउज के अंदर एक चीज़ तो यह थी के कमपल्सरी मिल्टरी सर्विस रिजन इस वेरी सिंपल कि भाई दुनिया आपके अगेंस्ट खड़ी हो गई है तो हर उस बंदे को चाहिए जो फ्रेंच की लोग हाना स्टार्ट हो गए भई कि अगर ना की तो इसका मतलब क्या है क्या हम लड़ना नहीं चाहते हैं कि वार के ओपर शक है आपको काट तो गड़ते फिर पूरी काउम को इकाण्टा करना था अगैंस्ट योरपर तो उन्हों ने एक्षास सी पै्ट्रियॉटिक लाज भी पास करना स्टार्ट कर दी विनगाए स्टार्ट शक्रार्पर केंड हैं। पेट्रियॉटिक लॉज आप इनको कह सकते हैं एक्स्ट्रीम नेशनलिस्टिक लॉज कि कि फ्रांस के लावा कोई लैंग्विज नहीं होगी लीजन जो है वो कृस्टैनिटी उन्होंने बहुत बुरी तरह पहंटा कोई यह कोई रिलीजशन लीजन नहीं होने चाहिए अजाद फिरो को मसला नहीं है ये बनके डी क्रिश्चिनाइजेशन और फ्रांस करना स्टार्ट कर देशन क्या इन्होंने तमाशा बनाया हुए लोगों को मुलक के लिए खड़ा करें मुलक के लिए लड़ें क्यों किसी और मुलक के अंदर वो बाबा बैठा है तुम्हारा प्रीस्ट उसकी तुम मात मान अपने मुलक के लिए लड़ो यार इस तरह के लॉज पास करना स्टार्ट कर दीए पिर कुछ चोटे मोटे लॉज उसमें वुमेन का प्रॉपर्टी का राइट देना स्टार्ट किया और कोई जो वेट सिस्टम होता है नाप तोलना यह किस तरह हैं यह जरा स्टार्ट कर दिया इन्हों ने अच्छा कलिंडर इन्होंने एक नया क्रियेट कर दिया जी नेशनल कंवेंशन ने अब कलिंडर चेक करें जी इनका is एक सालमें 12 महिने होंगे कोड हो गया अभी अपना कंवेंडर बना लिए जी एक सालमें कि कितने महीने 12 महिने गूढ 3वधें होंगे 4वधें नहीं होंगे वह क्या वाट है एक हफ़ते में 10 सीन होंगे क्या वाट है फ़लृ warfare दिन होगी निए और हर साल केंड में नेशनल व्लिडेन होगी और यह स्टार्ट होगा आके 22 संब्र से नहीं का कर दो सैजंद्य के लिन regulation से बड़ी बावल्म स्टार्ट होँगी इनकी मैं पिर उन्हों ने वो जो कंफिस्टेट की थी प्रॉपर्टीज वो इन्होंने नेशनल कंवेंशनल ने अपने अंडर कर ली कि या आप लोगों को क्या करनी है देखे भाई हमारे पास होनी चाहिए ताकि हम वहां से उनको यूज कर सकें ले जी रेन ओफ टेरर के अंदर हुआ क्या कि नेशनल कंवेंशन जो है वो यह पॉलिसीज चला रही है यह साथ डॉमेस्टिक पॉलिसीज के उदर बहुर भी हो रही है वो उसके साथ बहुर भी लड़ रही है और साथ साथ यह आप होम पॉलिसीज नेशनल कंवेंशन के अपनी होम पॉलिसीज जो है वो एक खास किसम का अजीब लॉस बना रहे हैं बंदे मार रहे हैं अपने ठीक है लीड़ इसको रॉबस्प्रे कर रहा था रॉबस्प्री बॉयज जो है वो आपका रेन ऑफटेर को बिल टो कर रहा था और इसको लीड़ भी कर रहा था और हार बंदे को ढूंध ढूंद के पकड़ता था अच्छा पूथता सवाल से और हुआ क्या के जायर है फिर सारी प इसे की की कि यह बंदा जो ना वो ठीक नहीं यह वार के बारे में सब्सक्राइब से ना आइडियास को ठीक नहीं रखता टेंटोन को जब पता लगए हैं उसको भी मार तो वो हैरान क्या आदमी है यार तू मैंतेरे रहे हैं तेरे को लेके चल रहा हूं तूने मुझे मारने का प्लैन बना लिए उसने गा बाई मेरे लिए कोई तेरा मेरा नहीं है सबको मार दो जो भी इस वहर के खलाब बात भी कर 1794 के अंदर इसको भी उड़ा दिया मार दिया जैसे ही यह मरा रेन आफ टेर्र की जो फालिसी थी वो खतम हो गई आटोमेटिकली और उसको मजीद आगे नहीं लेके जा सके अब यह जो आपकी अब कम वो है नेशनल कर्मेंशन है उसने आते ही कहा था कि फिछला कॉंस्टूशन खतम करतों नया कॉंस्टूशन लेकर भी आए और उन्होंने उस कॉंस्टूशन के मताबिक दो हाउसिज बनाएं यहां तक बात समझ जा गई है मुझे यह बता तक लास सब को समझ आ गई है या किसी किसी को आई है मुगलता है नाजिश शबी जैस रम्शा यहस अच्छा अब जी नया कॉंस्टूशन उन्होंने दिया जी आपका उस कॉंस्टूशन के मताबिक दो हाउसिज होंगे यह सेवंटीन नाइटी फाइफ के अंदर रोनर कॉंस्टूशन दिया अब रेन आफ टेरर खतम हो चुका है रॉबर्स परी वो मर चुका है और लाउफ सिस्पेक्ट्स यह जतने थे इस तरह के खतरनाक मिल्करी खास दोर पर सर्विस्टी यह ज़रा रपीड हो गए हैं कुछ टर्बियूनल्स बनाए हुए थे खास किसम के वह भी रपीड हो गए हैं रावलुशनी टर्बियूनल खतम हो गए हैं और नए कांस्टूशन के मताबिक आपके दो हाउस एक लोर हाउस जिस के अंदर 500 टिपल होंगे उसको कहते हैं कॉफ लेजिसलेटिव और अपर हाउस कांसल ओफ एशंस लोग हो गया अब ये तो हैं लेजिसलेटर्स लेजिसलेटर्स ए उसने का इक्जेक्टिफ पावड नेशन सिस्टम बनाएंगे और उसको उसने कहा कि वो है डारेक्टरी मैं लिख देता हूं लोर हाउस जिसको वह कॉफ्स लेजिसलेटिफ इसके फाइफ अपके बॉइस है और आपका काउंसल आफ अशन्स जो हैना वो आपके टू फिफ्टी हैं ठीक है यह हैं आपके लेजिसलेटर्स अब आएगी आपकी एक्जेक्टिव पावर उन्होंने कहा अकॉर्डिंग तो दा नीव कॉंस्टिशन ऑफ सेवेंटीन नैटीफ अच्छा जी डारेक्टरी क्या है उसने का डिरेक्टरी एक काउंड ऑफ कबनेट है जिसके अंदर पाँच लोग होंगे उसने नाम कहा कि फाइफ डारेक्टर्स अच्छा यह कहां से आएंगे उसने कहा कि यह अब Olay टेलेइट्र सेलेक्ट करेंगे यह वो स्लेक्ट करेंगे इसके लिए इसके अंदर पहुँन पांच लोग आएंगे क्या बाथ अब एभुटेटी पावर कि इसके पास चलिए गठावप के पास इसके अंडरWP डाइटर्स फिसके निजिसे काप्रेट अ काप्रेट काप्रेट पाइप मेंबस फिर दिरेक्टर्स अच्छा कि अब क्या हुआ कि कि रेन ओफ टैरर जो है वो भी एंड हो गया है आपके बड़े बड़े लोग आपकी कुईन आपका किंग आपके और भी जो काफी सारे जो जो कोबियंस के अगेंस थे जिरोडेंट्स जो थे वो भी मारे गए काफी सारे ठीक है और सिस्टम जो है ना वो बड़ा एक खतरनाक लेवल पर पहुंच गया है अब यहां से हमने स्टार्ट करना है आपकी पॉलिटिक्स ऑफ डारेक्टरी जिसने तहस नहस कर दिया सारा सिस्टम और यहां पर इन फाइफ डारेक्टर्स में से एक डारेक्टर कौन था गैस तनेम इन फाइफ डारेक्टर्स में से एक आपका डारेक्टर होता है आपका प्यारा लाडला ना ना डैंटॉन छोटी चीज़ है निपोलियान प्यारा निपोलियन अमर हो गया निपोलियन जिन्दा रहे हैं ले जी फास्ट फारवर्ड टुदा डारेक्टरी क्या कहने जी क्या कहने कोई अभी मसफ्रा नी जी डारेक्टर बनेगा स्य वो देखना क्या मनैगा अभी तो घल्टी कर दिया है उन्हों नेसको डारेक्टर बनाए जानतेंने निपोलियन पौना पार्ड को आपने डायिक्टर बनाये कोई मजा के यार देखना अभी करता क्या है इनके साथ एक एक को पकड़ेगा सब को कहेगा और पड़े प्यारे अंदाज से कैसे यह सिस्टम चलाता है अच्छा जंग जो हो रही थी ना यह फ्रांस की अगेंस्ट और प्रोशिया और आपका ब्रिटिश इन सब को उसने करा दिया निपोलियन से पहले फ्रांस ने उनको करा दिया था निपोलियन ने एक नए एंगल से आना है इसके बारे थोड़ी सी म करें और सारा कुछ समझें निपोलियन क्या था कि निपोलियन जो है वो डारेक्टरी से पहले भी मेल्ट्री सर्विस के अंदर था फ्रांस की तो जब यह वार हो रही थी अगेंस्ट आस्ट्रिया हंगरी प्रोशिया और ग्रेट ब्रीटन इन्होंने हमला कर दिया था तो कुछ तो इन्होंने हमला किया आपके साउथ से साउथ आफ फ्रांस मैं आपको उसमें दिखाओं पिक्चर में मैं आपके अंदर ना यहां से ठीक है सब को शो हो रही है पिक्चर हाँ जी अली असल में सिस्टम यह है कि दीज आर दा क्रिटिसिजम ओन दा फ्रेंच रेवलुशन ऐसा नहीं हो सकता कि जो जिस कास के लिए आप उठे हो वो कास जो है वह फॉलो प्रॉपर्ली हो रही हो या सिस्टम जो है वो चलना चाहिए जिस आपके जिनासाफ की एक आज तक वो बना है पाकिस्तान ठीक है वो जिना का खौब ही था वो वाज तक पाकिस्तान नी बन सका ठीक है इसी तरह फ्रांस के बारे में जो रेवलुशन स्टार्ट हुई कि और उसके साथ जो सबस्रीट इवन्स होते गए वो करते हैं वक्त की जरूरत ऐसी थी अकॉर् पास आए तो हमने आपके लोगों को भी इस तरह ही मारना है ठीक है तो भी अवेड और हमसे दूर रहें खर वह वाज जीत भी गए थे अच्छा मैं आपको यह बता रहा था कि यहां से ब्रिटिश ऑस्ट्रिया हंग्री और आपका प्रोश्या इन सब ने फ्रांस के उपर अटैक करना स्टार्ट कर दिये ये लोग इदर से प्रोश्या बैर से आएगा ठीक है जी और ब्रिटिश की करता है ऑी यहां से बाई है यहां से बॉय ने अटैक करने ही पूशिश दिए ठीक है और काफी जो यहां पर पोर्ट से ही उसके ओपर अटैक भी किया ब्रेटिश ने उस वक्त निपोलियन जो है उसको भीजा गया उसको कहा गया कि आप यहां पर जाएं यह बात है डारेक्टरी से पहले की बात बता रह दूसरा तरीका यह है कि मैं फ्रांस ऐसा कांटैक्स के दोर पर आपको चीज़ें को समझाओं तीसा तरीका यह है कि मैं वार्ज पढ़ा हूं सिर्फ आपको मेरी कोशिश यह है कि मैं आपको ऐसा फ्रांस के कांटैक्स में वार्ज निपोलियन के एक्ट्स पढ़ाता जाऊ ठीक है जी फ्रास के अंदर क्या होता रहा और फ्रास नि बातीम के साथ किया और ऑफ़ यूरप क्या होता रहा ठीक है तो अभी डिरेक्टरी तक उस वक्त वो इटालियन कमांड थी उसका जर्रल बन गया और वहां जाकर उसने ब्रेटिश को एक खास पॉलिसी के थरू जो है उसने वहां पर उसको कैपचर कर लिया ब्रेटिश को बहगा दिया बाकी बड़े खुश हुए ठीक है उसको डिरेक्टरी में बिठा दिया तब ह तो ना यह जो ब्रेटिश है ना इसको यहां पर हमला कर इंग्लिश चैनल के तुरू हमला कर यहां से ना इसको पर यहां पर हमला कर तो उसने बदाया कि यहां से हमला करना बड़ा डिफिकल्ट है तो त्यार बैठे होंगे आगे हम पानी से यहां जा रहे होंगे मरपस तो वार की है यहां तक आपने बात को बस समझना है अभी मैं आपको निपोलियन एजा सेपरेट पर्सन भी समझाने की कोशिश करूँगा अब आए ज़रा राइज ऑफ निपोलियन ऐसे डिरेक्टरी अब डिरेक्टरी के अंदर वह आपका बैठा है अभी हमने इंग्लिश चैन वह और को पहले लिखना है क्वेस्टिन के लिहाथ से आपने बस इस चीज को स्ट्रिमलाइन करना है कि कब क्या क्या होता रहा ठीक है उस दुरान जी है वह निपोलियन आपका किस तरह लड़ता रहा और किया सिस्टम को यहां तक किसी किकी मुझे अभी बता देता कि हम मू हाँ कन्फ्यूसिंग हो रहा है मैं इसलिए मैं आपको मैं इसलिए तर्मियान में अप्र प्रताया था चलो इसको आप इग्नोर कर दो आप समझें कि हम डिरेक्ट्री के अंदर ही वैठें यह निपॉलियन को निकाल दो अब जरा देखें अब जरा क्लेर होगा कि जब आप निपॉलियन वाला पार्ट के निकाल दें कि निपॉलियन क्या करता रहा अब जिस तरह हम चल रहे हैं जैसे वैसे सोचे के डिरेक्ट्री बन चुकी है और अग्जेक्टिव और लोर हाउस अपर हाउस बैठें और एक डि पॉलियन जो है वो डिरेक्ट्री के अंदर बैठा है और अब क्या हुआ के अब क्या हुआ के सिच्ट्वेशन ऐसी बनी के डिरेक्ट्री और वहां पर कुछ रॉयलिस्ट थे रॉयलिस्ट फैमिली के परसंस थे कुछ जो रह गए थे रेन ऑफ प्लैरर के अंदर नहीं मारे गए उन्होंने सोचा क्यों ना हम इस गौर्ल्मिंट को ओवर्थ्रो करें थ्रू कॉंस्परेसी थ्रू टेकिंग दा कॉंफिडेंस ऑफ दा डारेक्टर्स पावर इनके पास बहुत एक्जेक्टिव तो इनको हम अंडर दा अंब्रेला लेते हैं और हम वार स्टार्ट करते हैं वार अगेंस दा क्रण्ट कवर्मिंट ताकि हमारा साथ दें और हम जो है वो वार करें ठीक है अब रॉयलिस्ट और कुछ ऐसे लोग जो के इस गॉर्मेंट से कुछ बहुत ज़्यदा मुत्विक नहीं थे इंटर्नल पीपल ही उन्हें का हाँ यार यह काम की गया इस बात का पता आपके निपोलियन को लग्या जो कि एक डारेक्टर था डारेक्टरी में बैठा था उसने सर जी जो जो बंदा इसके अंदर इंवॉल्ट था सबको पकड़ा सब्ला सब्रेटिंग अपर किनका क्या करना यह विश्ट करने लगें और कि legislative assembly को भी फूचर में revolt करने लगे थे क्या कर रहें दो क्या बात कर रहें carry on ?".29 उन्हीं उसने सबको उडा दिया और डारी में कैला बंदा बच गया क्बाद अब ये अकेला बन्दा है डिरेक्टरी के अंदर निपोलियन आपका बॉई उसने जब रिलाइज किया कि देरिजा रूम देर इस आ रूम फॉर दा पॉलिटिकल पावर पर इंसेल्फ वाय नॉट टेकिट यानि कि अब इसकी जड़ा मुव्मेंट चेक करें कि यह एक जर्नल है जो के जब इसके उपर वार फ्रांस के उपर हो रही थी इसमें आस्ट्रिया और प्रोश्या और ग्रेट पिटर ने वार स्टार्ट की 1792 के अंदर तो उस वक्त एक छोटा सा यह लेटन था और यह इटली के अंदर भीजा गया इसने मां जाके वार लड़ी वापसी आके डिरेक्टरी का मेंबर बन गया और डिरेक्टरी में बैठ के इसने बाकी डिरेक्टर से उनको उडवा दिया अब इसकी जे जरह अब इसकी में इसारफ मंड्ल戰ी चेक करें इसने कहा कि ये सिस्टम जो है वो बड़ा खराब हो गया और हमें जो है ना चीजों को देह के चलना होगा अब इसका मतलब ये है कि ये बॉआए कुछ बड़ा करने की सोच रहा है और इस तू ओवर्थ्रोव और तो दा नेशनल कंवेंशन वो जो मिम्बर्स हैं फाइफ अंडर लोराउस के और आपके तू फिफ्टी काउंसल अफटा एंशन्स के उनको ओवर्थ्रोव करने की सोच रहा है तो बिकम अ डिक्टेटर अल इन वन उसने का यह हम इसको इसना चलाते हैं कोई बात समझा रही है निपॉलियन को समझ रहे हो निपॉलियन के काम चेक करें कि वो सिर्फ एक ठरेक्टरी का मिम्बर था और सोच यह रहा है कि मैं डिरेक्टरी डिरेक्टर्स को तो मैं वैसे मार दिया मैंने अब किन को पकड़ना है नैशनल कंवेंशन वालों को अब बेस देखना यह क्या बनाएगा अभी डिरेक्टर्स तो मार दिये इसने पांचों के चारों के चारों पांचों थे पांच माई खुद था चार बंदे उड़ा दिये अभी अकेला है अब डिरेक्टरी में बैठा है अब जो है वो यहां पर एक स्टॉप लगाएं आप और एक चीज बड़े अराम से बड़ी घौर से मेरी बात को समझना है ताके हम इस बात को उससे कुनेक्ट कर सेके यह वह वार वाली बात में आपको ठीक है अभी तक सब को चीज़ें क्लियर हैं कि जो इवेंट्स हम करत होते आए हैं वह इवेंट्स कैसे कैसे होते आए वह अभी तक क्लियर हैं ठीक है गुड क्लियर होने चाहिए आपको अब जरह यहां पर एक दफ़ा स्टॉप लगाएं और एक चीज एक बात मेरी समझें वह यह है कि फ्रांस की जो रेवलूशन है यह यह रेवलूशन यॉरप के स्वाइल पर जब हुई तो जैसे मैंने पिछले लेक्टर्स में बताया कि यॉर्पियन्स हो हैड मोनाक्स वो डर गए इक वाजर रेड अलाम फ्रांस व्रांस वो लॉशन अविल्टॉ अव्टॉॉ c्टॉप अ डर राग दो П बॉल दो नान्स विल्डॉटॉ अचलों प्रांस यॉच बालाग्त व्रांस वॉच्न वाज्सॉन इनाटिबॉथ भाएं और बीज लॉच्टॉच्टॉटॉ तो वेज अब वार अगेंस ता फ्रांस तिल इस मुनार्क री इंस्टेटिट इस इस काम के लिए आपके फ्रांस के अगेंस्ट टाइम अगें डिफ्रेंट कोईलेशन बनती जाएंगी वार की डिफ्रेंट वार होंगी अलाइंसिस की फॉर्म में अगेंस्ट फ्रांस फ्रांस अकेला होगा बाकी सारे उसके अगेंस्ट लड़ रहे होगँ डिफ्रिया अस्ट्रिया इटली के कुछ जितने भी किंग्डम हैं यह स्पेन पॉर्शिगल ब्रिटिश मेंने जो सारा इसको सारे फ्रांस के गेंस लड़ रहे होंगे और यह वार्ड स्टार्ट हुई हुई है 1792 से लेकर यह डिफरेंट वार्ड होंगी 1792 से लेकर 1815 तक यह वार होगी यह वार पिरिएड है इसके अंदर क्या होगा कोईलेशन्स बनेंगी कोईलेशन्स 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 फ्रांस वर्सिज औल यूर्पियन कंट्रीज अब यह कोईलेशन जो है यह कोईलेशन्स को समझने के लिए हिस्ट्री के अंदर इनके नाम दे दिये गए हैं फर्स्ट कोईलेशन्स सेकंड कोईलेशन्स थर्ड कोईलेशन्स फिफ्ट कोईलेशन्स ठीक है यह नहीं के कोईलेशन बनती जाएंगी अब जो आपका फर्स्ट जब वार स्टार्ट हुई थी जब इनों ने अभी किंग को इम्प्रिजन किया था और रॉयल फैमली को और जो कुईन थी उसने मैसेज सेंड कि आउस्ट्रिया हंगरी को उसका मामा बैठा था महापर और आपको पता है ऑस्ट्रिया हंगरी का जो एंपा काफी पावरफुल था वो जॉसिफ लेवपर नाम था उसका अच्छा वह भाई जो था उसका इसकी माँ कहें नहीं के मामा ठीक है तो मामा जी जो है ना उसने प्रोश्य को भी मिला लिया और प्रिटिश को भी मिला लिया कब 1792 के अंदर यह वार स्टार्ट होती है और 34 के अंदर जैसे मुनार को मारते हैं यह किंग को 93 में प्रिटिश भी आ जाता है इन तीन वारो इसको पर अटेक करना स्टार्ट कर देते हैं फ्रांस को ठीक है बाद में रिश्या भी आ जाता है वह फर्स्ट कोईलेशन चलती र लेंगे अब इसको दो एंगल से देखने की कोशिश कर दी है इन वार्ट को एक तो यह है के आपका निपॉलियन वाइड क्या करेगा क्या करता रहा हूँ ठीक है अब 1792 के अंदर बैट के आप यह देख रहे थे उस वक्त जो मैं आपको पढ़ा रहा था के डैंटॉन है रॉप्सबरी है रेन आफ स्टार्ट हुआ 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 है उस वक्त आस्ट्रिया अंग्री अंपाइर और प्रोश्य और बैटीश ने फ्रांस के उपर हमला भी तो कर दिया था तो उस वक्त आपका निपोलियन जो है वो इटली के अंदर वार लड़ यहां पर सौधरन फ्रांस के अंदर वार लड़ रहा होता है और ब्रिटिश को यहां हराता है और फिर वापसी जाता है डिरेक्टरी का मेंबर बनता है और फिर सारी वर करता है यहां तक मुझे बताएं किसी को कोई बात समझ नहीं आई मेरी तो मुझे रोकने में मजीद आगे चलूँ क्लियर है सब को क्लियर है कोई सब को क्लियर है या दो कोई क्लियर है क्वेस्चन है तो मुझे से अभी पूछ ले क्योंकि मैं इसको मजीद कॉम्प्लिकेट करता जाओंगा आइस्था इस्था अच्छा अब क्या है अब यह है कि आपका निपोलियन सब फिर वार स्टाफ हो गई है निपोलियन ने जब अब आया ब्रिटिश को कोड़ आएस सवाल पुछ हो अब यहां से नहीं चीज़ेंद को टरू हो ढूंगी जब निपूलियन ने वार स्टाट ब्रिविक्त पो यहां बहेजा गया यहां से विस्फ निकाल गया यह भी अगया यह भी इसाइड पर जाएंगे यह फिरोश्य होता है डिपॉलियन जब हरा के आता है ना 1795 के अंदर जब वो बृटिश को यहां रा देता है यहां पर वाती हाता है डی्रेक्ट्री में वैटता है ठीक है नए कॉंस्टेशन के मताबख तो उसको डिरेक्ट्री में और उसके नेशनल कन्वेंशनल वाले इसको कहते हैं आप ब्रिटिश को अब यहां तो आपने पर भी हमला करें और इसको भी ओवर टेग करें पूरी ब्रिटिश को तब वो कहता है कि यार यहां से war करना बड़ा मुश्किल है बड़ाना तु क्यों न हम एक और टरीके से चलते हैं उन्हें का क्या तरीके कार जी उसने अगा तरीके कार ये है कि ब्रीटिश की कॉलुनीज के अंदर जाके उसके उपर हमला करें खास तरफ़र अफ्रिकन के अंदर उन्हें का ठीक है बाई जो तुझे सही लग रहा है वो कर उसको फ्रांस ने स्पोर्ट किया अब कि जो मैं कोईलेशन का वर्ड यूज कर रहा था वो टाइम बिंग डिफ्रेंट कोईलेशन बनती रहेंगी जैसे समझने के लिए फर्स्ट कोईलेशन जो है वो मेंस फर्स ताइम जब वार स्टार्ट हुई आस्ट्रिया पर्शिया ब्रिटिश वर्सिस ऑल कंट्रीज रश्या भी था फिर स्पेन भी सारे यह आ इस्ता हॉलन्ड भी आ गया सर्डीनिया भी आ गया सर्डीनिया यह वाला ठीक है है कि तो तो के फर्स्ट कोईलेशन जैनिकि फर्स्ट राइम जब और स्टार्ट हई तो वह आपकी सेवनटीन नाइटी टू से लेकर है आपकी नाइंटी सेमन तक चलती रहे इसको कहते बृस्ट और लाइसन भी और कि फिर्स्ट वार भी कहलें इसको जो मर्जी कहलें फॉर्स टाइम जो लाइन सीजन का हुए और इस तरह यह अगें और अगें कोईलेशन बनाते चले गए और सिस्टम जो एना वो वार होती रही ठीक अब इसको जरा देखने हैं आपके बॉय ने क्या किया इसको समझने हैं फिर्स्ट कोईलेशन थी वार चल रही थी यह यह बहुर ऑके किरा के आ गया इस्टॉर्शन हो रही है आवाज नहीं आ रही क्लियर है साधिया को वाज़ नहीं आ एच्छा चलें गौड़ अब फ्रांस जो है वो उसने क्या किया निपोलियन जब हरा के आ गया ब्रिटिश को और उसको कहा कि आप ब्रिटिश के ओपर यहां से हमला करें तो उसने मना किया कि यहां से हमला नहीं करना मुझे आप इजाज़त दें तो मैं एक और तरीके से हमला करता हूँ उसने का कि मैं जो है वो यहां से निकलके इस यॉरप से निकलके मैं अफ्रीकन कॉंटिनेंट में जाऊंगा अफ्रीकन कॉंटिनेंट नीचे आता है अगर कोई पिक्चर जो है यह आपकी कुई थी यार दिदार कर लो यह सारे सारे मरेंगे यह आपका निपॉलियन वोय ठीक है तो उसने कहा कि मैं बलके मैं आपको नो वह दिखाता हूं वर्ड मैप सब्सक्तरा आपको समझाएगी कि के और कहां पर उसने इसको किया एंड किया ठीक है वर्ड़ जैसे लास्टाइम आपको जाने भी कोशिश की थी ताके ना आपको समझ आए आहा क्या वारी ले जी अब मैं आप से जो है वो शेयर करने वाला हूँ सक्रीन जरा मुलाहिजा फरमाई सक्रीन नजर आ रही आपको वर्ल में आप नजर आ रहे हैं यास गुड अच्छा इसने का कि देखो यार यहां से अटैक करना ना फ्रांस से यहां लंदन के ओपर अटैक करना काफी डिफिकल्ट है मैं ना इसकी कॉलूनी है अजिप्ट में यहां पर अटैक करता हूं उन्हें का ठीक है जैसे तुझे सही लगता है तो साहब यहां से निकलता है यहां से होता हुआ यह बॉय यहां पहुंच जाता है अजिप्ट के अंदर अब इसके पीछे जाहरा ब्रिटिश उस वक्त रूल करती थी सी के ओपर ब्रिटिश की जो में वजा है दुनिया में कॉलूनीज बनाने की डाट इस दा नेवल पावर उसके पास ऐसे से फ्लीट थे उसके पास दौर में और ऐसे सी जो है ना उसके प प्रिटिट के वो नेवल पावर में सुपरमेसी थी उसके पास इंटरनेशनल वाटर स्के प्रिटिश ने का यार हमें यह पता लगा है कि फ्रांस का बॉय निपोलियन जिसने हमें यहां पर हराया था वह अजिप्ट में हमला करने वाला है यार गो फर इट तो उन्होंने की से एक एड्मिरल नैल्सन बॉय को बेजा निपोलियन ने का की यहर मेरे प्लैन यह फृ hinges को बताया कि हमें यहां से जाए अजिब्ट में हमला करूंगा विश्रियम में यहां पर जोज फिक हमला करूंगा फिर निकल के जाओंगा सुजिस के नाल है यह ठीक है मैं जाओंगा सब कॉंटिनेंट के अंदर और वहां पर जाकर टिपू सुल्तान से मैं मदद मांगूँगा क्या बात और मरेटाज उनको भी मिलाओंगा अपने साथ और वहां पर ब्रिटिश ये इस्ट इंडिया कंपनिया उसको खुतम कर देंगा क्या सोच है बलंद सोच का मालिक ऐसे होते हैं वर्ल्ड लीडर्ज ऐसे तरक्की करता है मुल्क अरब और रुपे की करप्शन्स हैं नहीं करता तरक्की मुल्क और आफ्शोर अकाउंट्स नहीं थे उसके जो आप लोगों ने आफ्शोर अकाउंट्स बनाए हुए न यह नहीं थे उसके पास रूट रूपीट कर दें रूट सिंपल सा है फ्रांस से निकलेगा ठीक है टहलता टहलता अपना एक जालस बॉय का बाकी फोज है उसके साथ पहुंच जाएगा जिप्ट यहां आएगा यहां से उसने सोचा हुआ था यहां तक तो क्या हुआ उसके साथ वह हम पढ़ेंगे उसे सोचा हुआ तो यहां से मैं निकल के जाओंगा यहां से स्विस केनल से निकल के जाओंगा मैं रेड सी से होता हुआ मैं जाओंगा यहां से गल्फ ओफ एडन से निकल के यहां आओंगा क्या बात है यहां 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 आओंगा यहां पर आके फिर मैं अपने बॉय को जो दिपु सुल्तान है उससे मिलूंगा उससे यारी लगाऊंगा और इसको कहूंगा कि मेरी मदद कर इस्ट इंडिया कंपणी के खिलाओ क्या बाद प्लैन कैसा है वैसे प्लैन निपॉलियन को बहुत ज़्यदा और एस्टिमेट को नहीं कर दिया प्लैन तो मुझे तो सही लगता है कि आपके नजदी क्या है यह प्लैन कैसा है प्लैन अच्छा है अच्छा है बाकी क्या समझ रहें कि प्लैन है वहीं सोच रहा है यह निपॉलियन बहुत ज़्यदा सोच रहा है अंडर एस्मेट कर रहा है ब्रिटिश को ठीक है कि जाली मुदस्थ सुलेड़ करते हैं शाली बलान सरी निपूलिय और ड्रेक्टर प्लैन कि अधिक अंधर बैठै कि अभी ध़्यक्ट करूं करेगा कि added कि ड्रेक्टरी को बन्रे और वे और बन्दे है उसके ब्रुषाम लगा Estados अब यह थोड़ी बहुत जो डिरेक्टरी रहती जिसके रही खुद बैठा है टीपू क्यों हल्प करेगा टीपू किसके गेंस लड़ा था टीपू सुल्टान कम्याव हुआ यह कम्याव हुआ तैसलिए गॉल्डन डॉल्र कि आप निपोलियन को इंडर इस्किमेट किया हुए है कि यारी बहुत ज़्यदा सोचता था खर साधिया का क्वेस्टन है कि टीपू क्यों हल्प करेगा टीपू किसके खिलाफ लड़ रहा था मेरा यह सवाल है जब आप इसका जवाब देंगी तुम आपका सवाल सौल्व हो जाएगा अच्छा निपोलियन जो है वह यहां पहुंचा आ रहा था इस्ता टहल ठहल के आ र जा यहां पहुचा उसने कहा यार इसको भी अपने ले लो डाल दो बैग में मल्ता को भी फ्रांस के अंडर डाल दो उप माल्ता के लिए यह भी सीज करता हो गया अच्छा बिटिश को पता लगा कि यह वाय निपोलियन यहां से निकल चुका और यह अजिप्ट के अंदर आने वाला और यहां पर हब्ला करने वाला उसने अपने एड्मिरल नैलसन को भेजा कि यार तुम ना स्पीड ली जाओ ले जी अभी आपका बॉय पहुंचा ही नहीं था आपका बॉय जो है वो पहुंचा ही नहीं था निपॉलियन के ब्रिटिश यहां पर खड़ा था ए ए एक्जेक्टीव तो वहां खतम हो गई यह समझ लें कि फरांस वास अंडर दव और लेजिसलेटिव जो यह वो जढ़ा थोड़ा बहुत वाह करने ही थीक है लेजिसलेटिव असम्बली जो बैटी वो थोड़ा बहुत वाह करी है किस तरह सिस्ट्ठों को चुछ लाना एक्जेक्टिव को तो वो उड़ा देगा खत्म कर दिया उसने एक्जेक्टिव खोड़ी ओलिन वन खोड़ी है यह जू कृस्टन हे नघिस बूदि जैसे कृसियन पूछे यह कृस्टन पूछे इससे क्या होता है कि आप इस लिव कर रहा था माइंड में आइडियाज के क्लियर्ट ही आना स्टार्ट हो जाती है अच्छा यह से निकलता हुआ वो अजिव पहुंचा उससे पहले अभी वह पहुंचना ही था क्यूंकि माल्टा में उसको काफी देर लग गई उसने सीज करना था माल्टा को तो आपका जो नैंसल एड्मिरल था ब्रिटिश वह पहले पहुंच यहां खड़ा वह भापसी अब वह भी आ गया आपका निपोलियन जो यहां जो है वह उत्रा है इतने में ब्रिटिश ने क्या सोचा नैंसल जब यहां पहुंचा उसको लगा यार निपोलियन ना यहां से यहां से होके चला गया उसने क्या किया उसने बाकी जगा डूनना स्टार्ट किया उपर यहां पर ठीक है इतने में निपोलियन आया उसने आके यहां पर वार की ठीक है जी ममलुक यहां पर हकूमत थी उसको ठीक है और उसने पिर एजिप्ट के उपर हमला किया और यहां प लेख़ लड़ाई होगा यहां प्हेंटि लगाई उसकी फाज को म 유ण हखा यह मामले खराब हो गया मुझे निकलना चाहिए निपोलीन अकेला निकल वापसी फ्रांस को और अपनी सारी फोजियां पर छोड़ गया अभी मैं इसको समझाता हूं दोबारा भी अचा सर फ्रांस मनसब का कुछा सर फ्रांस का में इशू तो फिनेंशल काइसिस था और बैंक कापसी थी फिर ये निपोरी को पावर वापसी फिर ये वार्स के एक्स युऐस हिस्ट्री पटते हैं उसके अंदर ये सौल होता है कुरूसिन का मनसब का कुरूसिन जो हैना वह हम सेव कर लेते हैं और मनसब के espec का क्कियों को हम Atéशै कशा करेंगे थोड़ी दिर बाद यह खुडी मनसब को समझ आब इक कहां से पैसे आते रहूं पैसे थे नहीं पैसे कहां से आ रहे हैं फी कि तो इसका क्या तरिकर्व का रह रहे हैं अचा यह को मैं ज्णा बहत अच्छा protected अब यहां पर वार हो रही है जी और आपका अजिप्त से यहां से इम्मराने घ्ण में आपनों इसके साथ वार होती है और वो निकल लेता है वो उहा देता है आपके निपॉलियनघी को निपॉलियन वाफ सही जाँ से आता है यह आंतक आपको अगर समझ आती हैं तो मैं आपको अब एक वीडियो दिखाने वाला हूं जिसके अंदर आपको यह वार वो प्यारे अंदास समझाएगा जैसे मैं मैं आपको में आपको तुरू स्क्रीन शेयर करते हैं ठीक है अच्छा गुड हो गया मुसल्मान है जी मुसल्मान जहना है अच्छा अब मुझे बताएं कि यह पिक्चर सामने आपको नजर आ रही है एपोलियन पार्ट वन बर्थ वेन एंपरर नजर आ रही है जी गुड अब वीडियो अगर चले हैं तो मुझे बताना वीडियो की आवाज भी आ रही हो तब ही मुझे बताना और चल भी रहो तो मुझे समझाना ठीक है यह भी इस निपोलीन की पदाइश के बारे में बतारा के वो पैदा जो है वो काँ पर हुआ और पर स्ट्सक्राइब जो है इन कि उसे आगहा है यह यह चेस्ट रही है यह फोर रहे हैंगायो भी जया है यह को जा लाध कि सब्सक्राइब की जो ए कि positives where he specializes in artillery the following year at age 60 he is appointed second lieutenant of the artillery in valence in france the economic situation is catastrophic the seven years war and the american revolutionary war have emptied the coffers of the country louis the 16th struggling with the country's financial difficulties summons to website representatives of the clergy the nobility and the third estate that is the people to find a solution to the crisis after disagreements third estate officials seize power by founding the national assembly while in paris insurgents take over the royal fortress the story in corsica for centuries the island was a genoese possession but separatists revolts force genoa to ask help from the french army in the end the sovereignty of the island is ceded to france the following year napoleon bonaparte is born into a noble family from ajaxio he grows up with his seven brothers and sisters and when he turns nine is sent to the military school in green champagne napoleon a good student is admitted to the military academy in in paris where he specializes in artillery the following year at age 16 he is appointed second lieutenant of the artillery in valence in france the economic situation is catastrophic the seven years war and the american revolutionary war have emptied the coffers of the country louis the 16th struggling with the country's financial difficulties summons to website representatives of the clergy the nobility and the third estate that is the people to find a solution to the crisis after disagreements third estate officials seize power by founding the national assembly while in paris insurgents take over the royal fortress of the revolutionaries vote for ending feudal privileges and adopt the declaration of the rights of the man and the citizen king louis the 16th is then forcibly taken to paris from where he later tries to flee with his family to a royalist stronghold but they are spotted and stopped on the way initially european monarchies remain mute about the french revolution seeing the weakening of their french competitor as a good thing but the arrest of louis the 16th make them fear that revolutionary ideas might spread across the continent and threaten their throne prussia and austria then combine forces to try and restore the french monarchy war breaks out with the french armies in poor condition facing the allied army advance on paris the revolutionaries panic and execute all opponents of the revolution but eventually an unexpected victory of the french army pushes the coalition back beyond the country's borders the revolutionaries regain confidence and proclaim the republic louis the 16th is then tried and guillotined further angering european monarchies the coalition strengthens while on the french side conscriptions swell up the ranks of the army within the country clashes between royalist and counter-revolutionary forces cause civil wars napoleon and his family who support the revolution are driven away by corsican separatists in toulon royalists seize the city and receive the military support of britain and spain that enter the harbor of toulon with their armies after the french army fails to retake the city napoleon is summoned to replace the artillery commander who was injured assessing the situation he suggests a new plan instead of of attack in the north he proposes seizing the force south of the harbor to install his artillery and attack the allied fleet his plan proves successful and the city is taken back in two days napoleon's decisive intervention earns him a promotion but in paris a new coup overthrows the government and napoleon loses his title a year later a royalist revolt breaks out in paris and he is put in charge of quelling the rebellion giving him an opportunity to prove his loyalty for the new government he orders his men to fire on the crowd killing 200 people and ending the insurgency as a reward napoleon is given command of the french army of the today before leaving paris napoleon marries josephine with whom he had fallen madly in love she is the widow of a guillotine discount and a mother of two napoleon joined his army which he finds in poor state his men are poorly fed badly equipped and no longer paid napoleon would assume the role of their charismatic leader and motivate his troops by promising them the riches of northern italy at this time two armies are stationed there appeared monty's army in the अच्छा ये ना कोईलेशन चल रही है कोईलेशन जो है वो आपको पता है फिर जो है एक तरफ फ्रांस है बाकि सारी तरफ जो है उसके अगेंस्ट ऑपनेंट्स हैं और वो लड़ रहे हैं अब ये चीजें जो ये बता रहा है ये है आपकी निपोलियन की वार्ज भी इनको क किस तरह लड़ता रहा ठीक है तो यहां तक हम इसको जड़ा स्टॉप करते हैं और अब हम देखते हैं कि आपका वाई ये निपोलियन जो है वो वाल लड़ रहा है यहां पर इटालियन जो कमांड थी उसके अंदर वाई को हैड़ बना दिया गया और वो यहां पर लड़त रहा इस चीज़ ने ठीक है और आगे यह किस तरह आउस्ट्रिया और उश्या और सर्डेनिया की जो फोर्से दी इसको कैसे हराता है वो देखना है कर सक्रास्ट चूमें हमारी ओन चान्व ésान्वी आपन प् alarुदेखं आपोल्च रविज एक फौरेखंब लाथoter दो कन पाहरेविól nur ऑन्व कना फबỜए कम इना फ्सी आप जान फबने में। अंवनने खञी किक टीजéo ए्डोरी व्थ खेंट של्गाव अनने कि अपृट औरन लाप्री थ्रमें के पे लुप अचायओ अप्रव मीरी पूल व्रेखिक ल रहिंग अप्रावीन अप्रशार कर फिर्ष किमिनपुन. यहां पर आप रुख जाएं आपको बहुत जदा मेरे खाल से रही है तो हम यहां पर रुख जाते हैं अच्छा यहां तक वैसे समझ आगई यह क्लियर है यह मैं आपको वीडियो इसलिए दिखा रहा हूं कि ताके आपको इस चीज की क्लारिटी हो कि यह जो डिफ्रेंट वार्ड्स हैं वो किस-किस जगा पर कब-कब लड़ी गई और निपोलियन जो है वो किस स्ट्रेटिजी के साथ इनको हराता रहा है फर्स्ट कोईलेशन सेकंड कोईलेशन थर्ड कोईलेशन फॉर्थ वाइफ कोईलेशन चलती रही है ठीक यहां तक बातें समझ आ गई हैं टाइम से क्या हो रहा है 1129 हो गए है मेरे खाल से हमें एंड करनी चाहिए लेक्चर को और हम कल निपोलियन वार्ट को स्टार्ट करेंगे और निपोलियन वार्ट को हम देखेंगे कैसे निपोलियन जो वह लीड कर रहा है कि फिर्स्ट कोईलेशन जो है वह लड़े गई अब यह यहां और दा करके यह ब्रिटिश से लड़ के वजिप्ट में वहां से वापसी आएगा वहां से वापसी आकि घर में आखे जो है जो है वो पर यह एंपरर बन जाएगा फर दालाइफ टाइम ठीक है तो वो हम फिर नेक्स्ट लेक्शन देखें यहां तक चीजें क्लियर हैं या नहीं हैं प्लीज टेल मी अब रहा क्वेस्चन मंसब का मंसब ने कहा के पैसो का मसला था और जंग कैसे कर रहे हैं तो में चीज तो यह थी के फ्रांस ने अपनी मोस्ट अफ़ वार खास पर पिन पॉलियन वार वो अपनी कॉलोनीज जो है हाँ वही मैं अपनी जो कॉलोनीज हैं उनको सेल करना स्टार्ट कर दिया था निसाल के तोर पर इसकी एक एक यहशेंपल मैं देता हूँ वह यह थी कि फ्रांस की कॉलूनी थी जो आपका यूएस है उसका बहुत सारा पार्ट जो है फ्रांस के अंडर था यह जो थर्टीन स्टेट्स आपके शुरू वाली है ना जो एक अट्लैंटिक ओशन के उपर बलके मैं आपको ना पिक्चर दिखाता हूं आपको ना फिर उसके अंदर क्या कहते हैं यह देखिए यह नजर आ रहा है यूएस का मैप यूएस का मैप आप लोगों को नजर आ रहा है जी गुड़ येस लोजियाना ट्रेटी लोजियाना परचेज इसको कहते हैं लोजियाना परचेज यह जो फ्रास है ना यह बॉइ आप यह अट्लैंटिक ओशन ठीक नौक अट्लैंटिक ओशन ठीक है फ्रास जो है वो उसके पास यह वाली ट्रेट्री थी यूएस की जब यूएस अंडर कॉलोनी था और यह वाला एरिया था ब्रिटिश के अंडर तो जब अजाद हुए ना अमेरिका तो अमेरिका के पास सिर्फ यह वाली 13 कालोनी यहां पर थी सिर्फ वो थी उसके पास अब अमेरिका चाहता था कि वह वेस्ट वर्ड एक्सपैंड करें और यह सारा कॉंटिनेंट अपने पास लाए अब फ्रास अपनी वार जैसे यह वाली जगह है यह लूजियाना यह काफी बड़ी जगह थी इसने तोमस चाफरसन के टाइम पर इसने सेल कर दी निपोलियन ने फ्रांस ने यूएस को फिफ्टीन मिलियन डॉलर के अवस ठीक है तो इस तरह यह अपने आपको सबसिडाइज करते रहे वार को और लड़ते रहे और जो बाकी कंट्रीज उनको कौन सबसिडाइज करता रहा उनको बृटिष करता रहा जो के एक यह समय ले की दुनिया के वपर राच लाज में कर रहा था उसके पास काफी वैल वैल्टी उनको सब्सिडाइज करता था इह जितनी वी वार्वार्वज होंगी सारी सब चो में बताया ने फ्राव ने वो आन्स वाला वह उन्हों ने पीपर करनसी स्टाट की थी ऑग जो न वह उन्होंने शापना स्टार्ट कर दिये तह कर जिससे उन्हों ने कहा कर अम जो है और लैन्ड जितनी भी थी कलर्जी की वह वैल्थ को कंफिस्केट कर लिया उनके पास इतने भी पैसे थे ठीक है जी वैल्थ गोल्ड फॉर्म में थी जिस फॉर्म में सारी कंफिस्केट कर ले थी उससे भी काफी पैसा उनको फ्रांस को अरली टाइम में मिल गया था अरली वार को सबसिड है यहाँ तक यहां को पूलीक ने कंफिय हैं बोरिंग है तो मुझे बिता दें हाद एमारे मिचे फारी कि लग रहा है हुझ है कि कि हिस्ट्री के अंदर आगर आप ने इसको इस टॉरी के दौर पर ना प्रियार किया तो यह आपके सरदर्द बन जाएगी कि इस वेरी इंट्रेस्टिंग ठीक है यह इस वर्ड मैप को देखते रहा गरो बस ठीक है और ताकि आपको चीज़ें जो है ना वह आइसा इसता क्लेर होती जाए अच्छा जी आपको क्वेस्ट्टन हैं तो मुझसे पूछ सकते हैं और नियू स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता नहीं समझाई होगी यह नहीं को क्वेस्ट्टन है तो आप पूछ सकते हैं हुए है जो कि की अजैए कि को दिए जब करते हैं अब इस पड़िक करते हैं कि मैं चाता हुए जब स्टेबल हो जैना हिस्ट्री और इविंट्स आप सब्सक्राइब कुनेक्ट करना स्टार्ट करने तेरा हम जरा गफ्षप करेंगे हाँ यह निपोलियन जो है वो जब फर्स्ट कोईलेशन खतम हो जाएगी ना 1799 के अंदर ठीक है यह फर्स्ट कोईलेशन को एंड करता है उस पहले यह बनाता है डिरेक्ट्री को खतम करके अपने आपको फर्स्ट कॉंसर्ट फिर यह नैशनल कर्वेंशन को खतम कर देता है औ और फिर ऑल इन ऑल खुद बनके बैड़ जाता है और वह 1802 1801 के अंदर इस तरह 1801 यह टू के अंदर वो जैसे ही सेंचिटर्न होती है वो वैसे ही सेकिंड कोईलेशन स्टार्ट हो चुकी होती है और सेकिंड वार स्टार्ट होती है उस वक्त वह नैशनल कर्वेंशन को खत आई होप के आप लोगों को क्लियर हो गया होगा बाकी जो है वक्त तन देखते रहेंगे हम सिस्टम को क्या करना है क्या नहीं ठीक है ओके जी लाफिज जी लाफिए